Hello students, last question discuss करेंगे Exercise 9.1 के लिए। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है, डायग्राम ऑफ एडजेसेंट फिगर आपके सामने गिवन है और यहाँ पर डायमेंशन उसके सबके गिवन है। एक है इनर डायमेंशंस, एक है outer dimensions. Okay, find the area of each section of the frame. ये फ्रेम है आपकी, फोटो फ्रेम होता है ना इस तरीके से कुछ। अब इसको मैं uh, और if the width of each section is same, ठीक है, इनकी विड्थ सबकी सेम दे रखी है, मतलब ये बीच की हाइट, ठीक है। अब इसमें चार सेक्शन दिखाई दे रहे हैं मुझे, one section, two section, three section और फोर सेक्शन। ये चारों सेक्शन का एरिया मांग रहा है अलग अलग आपसे। सबसे पहले फर्स्ट सेक्शन शुरू करते हैं, एरिया ऑफ फर्स्ट सेक्शन। अगर आप गौर करो तो ये सेक्शन किसकी तरह दिख रहा है आपको, ट्रिपिज्म की तरह। किसकी तरह दिख रहा है ये, ट्रिपिज्म की तरह। तो half multiply sum of parallel side A plus B multiply height, ठीक है। अब आती है असली अपना काम, सम ऑफ पैरेलल साइड। देखो पहली साइड देखो आपके सामने 16 ही खुद गिवन दे रहा है ना, थोड़ा सा फोकस करोगे दिख जाएगी। दूसरी साइड कितनी दे रखी है, 24, मल्टीप्लाई, ये होती है हाइट, ये क्या होती है आपके पास, हाइट। आपको यहाँ पर हाइट के लिए क्या बोल रखा है इसने, width of each section is same. तो ये वाली चीज हम कैसे करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। कैसे कैलकुलेट करेंगे थोड़ा सा ध्यान देना, आपको आइडिया लगेगा। यहाँ पर इमेजिन करो ये टोटल लेंथ आपके पास 28 है और यहां से लेके यहां तक की लेंथ 20 दे रखी है। दूसरे वाले डायग्राम में समझाता हूं, इधर देखो पीछे, ये टोटल लेंथ 28 है, यहां से लेके यहां तक 20 दे दी, तो ये बची हुई लेंथ क्या होगी, 28 में से इसको माइनस करो। 28 में से अगर मैं 20 माइनस करता हूं मेरे पास कितना बचेगा, 8 बचेगा। अब इसने बोला है कि ऊपर नीचे की विड्थ एकदम सेम है, तो भाई 8 के आधे आधे पार्ट कर लो, 4 ये और 4 ये। अब करके देखो, ये वाली लेंथ 20, ये वाली लेंथ 4, ये वाली लेंथ 4, 24 और 4 कितना हो गया, 28। देखो ये 28 ही तो है टोटल, समझ में आया, क्लियर है। तो हाइट कितनी हो जाएगी, 4। कैसे निकाला समझ में आया आपको। अब 2 से 4 कट कर लो 2 टाइम, 16 24 को ऐड करो, 20 30 एंड 40 मल्टीप्लाई 2, समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं, 30 40 मल्टीप्लाई 2, यही आ गया आपके पास 80 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब मेरी बात सुनो, ये फर्स्ट वाला जो एरिया ऑफ सेक्शन और थर्ड वाला दोनों इक्वल ही तो होंगे, आमने सामने देख लो आप, शेप दोनों का सेम ही तो है। तो ऑल्सो मैं लिख रहा हूं यहां पर area of third section equals to 80 centimetre square. बताओ समझ में आया नहीं आया। अब आते हैं सेकंड और फोर्थ पर, नेक्स्ट स्लाइड पर आओ, इधर आ जाओ। एरिया ऑफ सेकंड सेक्शन, ये भी ट्रिपिज्म की शेप में ही दिया है मुझे। Formula half multiply sum of parallel side multiply height. अब पैरेलल साइड इस पे आते हैं। अब देखो इसकी पहली पैरेलल साइड आपको दिख रही होगी, क्या है ये, 20।
दूसरी पैरेलल साइड यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी है, 28, और हाइट अभी मैंने निकाली 4, 2 से 4 चला गया 2 टाइम, क्या बचा 20 और 28 ऐड करो 20, 40, 48 मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा 96 हो जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, नाइन्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। अब मैंने अभी बताया जो इसका एरिया होगा वही इसका एरिया होगा। इसको मैंने क्या नेम दिया था, फोर्थ सेक्शन, फोर्थ सेक्शन ट्रेपेजियम, इसका भी क्या रहेगा 96 सेंटीमीटर स्क्वायर। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? तो चारों सेक्शंस के मैंने एरिया निकाल दिए separately, area of each section of the frame. Clear है यहाँ पर? आप चाहो तो सबको लाइन से लिख लेना, यहाँ पर 1 सेक्शन कितना, 2 का इतना, 3 का इतना, 4 का इतना, लाइक दैट। ये हो गया क्लियर आपके पास question number 11। So this is complete your exercise 9.1 completed. और कोई डाउट लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड लेक्चर कैसा लगा, पसंद आया तो please like, share and subscribe our channel for more informative lecture from class 8 to 12 and senior students. आपके कोई ब्रदर कजन जो भी कॉन्टेक्ट्स में है, अगर मैथमेटिक्स के बेस्ट से बेस्ट लेक्चर्स लेना चाहते हैं तो प्लीज ज्वाइन अस। एंड जो फ्यूचर में अदर सब्जेक्ट्स के लिए भी हम लेक्चर्स प्रोवाइड कराएंगे, बट पहले फर्स्टली फोकस है मैथमेटिक्स पर और आप लोगों की किस तरीके से कम्युनिटी ज्वाइन होती है उस पर देखा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट मिलेंगे एक्सरसाइज 9.2 पर, तब तक के लिए गुड बाय।